नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
jssc CGL परीक्षा से पहले सीएम हेमंत ने की हाई लेवल मीटिंग। मुख्यमंत्री Hemant Soren की अध्यक्षता में Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग द्वारा आयोजित Jharkhand सामान्य स्नातक योग्यताधारी संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2023 के सफल क्रियान्वयन एवं संचालन के लिए परीक्षा की पूर्व संध्या पर हाई लेवल मीटिंग की गई। कांके रोड स्थित मुख्यमंत्री आवास पर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए यह बैठक हुई है। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने अधिकारियों को निर्देश दिया है कि सीजीएल की परीक्षा के लिए जेएसएससी ने जो एसओपी तैयार किया है उसका किसी भी सूरत में उल्लंघन न हो, अधिकारी इसे सुनिश्चित करें। परीक्षा संचालन के लिए बनाए गए एसओपी का उल्लंघन करने वालों पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाएगी। मुख्यमंत्री Hemant Soren ने सभी जिलों के उपायुक्त एवं पुलिस अधीक्षकों को यह निर्देश दिया है कि आगामी दो दिनों तक सभी परीक्षा केंद्रों के आसपास के hotel, lodge, hostel, guest house सहित ठहरने के सभी जगहों पर Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग द्वारा जारी एसओपी की प्रतियां अवश्य चिपकाए। सीएम ने कहा है कि लोगों को यह भी बताया कि परीक्षा से संबंधित कोई गलत सूचना या अफवाह उनके संस्थान में ठहरने वाले लोग फैलाएंगे तो दोषी लोगों के साथ साथ उन संस्थान के मालिक पर भी सख्त कार्रवाई की जाएगी। मुख्यमंत्री ने कहा है कि चुस्त दुरुस्त सुरक्षा व्यवस्था सुनिश्चित करें, जिला स्तर पर अस्थायी नियंत्रण कक्ष भी स्थापित करें। सीएम हेमंत ने गढ़वा और लातेहार को दी ग्यारह करोड़ की सौगात। cm Hemant Soren ने गढ़वा जिले के मेराल प्रखंड में आयोजित आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम को संबोधित करते हुए Jharkhand के नव निर्माण की प्रतिबद्धता जताई है। Hemant Soren ने लोगों को संबोधित करते हुए कहा है कि आज आपके चेहरे की खुशी यह बता रही है कि हमारी जन कल्याणकारी योजनाएं आपको कितनी पसंद आ रही है। इस दौरान हेमंत ने बीजेपी को भी आड़े हाथे लेते हुए चुनौती दी है कि इस चुनाव में देख लेंगे कितनी कितनी ताकत है। Hemant Soren ने कहा है कि आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार एक मजबूत और बेहद ही कारगर कार्यक्रम साबित हो रहा है। उन्होंने इस बात पर जोर देते हुए कहा है कि उनकी सरकार रांची हेडक्वार्टर से नहीं बल्कि गांव और देहात से चल रही है, ताकि सरकार और जनता के बीच सीधा संपर्क बना रहे। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू रांची पहुंची, एयरपोर्ट पर हुआ स्वागत। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू Jharkhand पहुंच गई है। वायुसेना के विशेष विमान से महामहिम द्रौपदी मुर्मू रांची के बिरसा मुंडा एयरपोर्ट पर उतरी। गुरुवार की शाम को Jharkhand के राज्यपाल संतोष गंगवार और मुख्यमंत्री Hemant Soren ने एयरपोर्ट पर फूलों का गुलदस्ता देकर उनका स्वागत किया। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू रांची एयरपोर्ट से सीधे राजभवन के लिए रवाना हो गए। बता दें, रात वह राजभवन में विश्राम करेंगी। शुक्रवार को नामकुम स्थित आईसीएआर एनआईएसए का शताब्दी समारोह मनाया जाएगा।
इसी समारोह में शामिल होने के लिए राष्ट्रपति दो दिवसीय Jharkhand यात्रा पर आई हैं। राष्ट्रपति शुक्रवार को आईसीएआर एनआईएसए के शताब्दी समारोह को संबोधित करेंगी। वहीं शताब्दी समारोह में महामहिम द्रौपदी मुर्मू के अलावा दो केंद्रीय मंत्री भी शामिल होंगे, जिसमें कृषि मंत्री शिवराज सिंह चौहान और रक्षा राज्य मंत्री सेठ भी इस समारोह में शामिल होंगे। Jharkhand के चाईबासा में नक्सलियों ने किया आईईडी ब्लास्ट, जवान घायल। Jharkhand के चाईबासा में नक्सलियों ने एक बार फिर बड़ी घटना को अंजाम दिया है। गुरुवार की सुबह सात बजकर बीस मिनट पर सरांडा जंगल के इलाके में आईईडी ब्लास्ट की चपेट में आने से एक दो सौ नौ कोबरा बटालियन के जवान घायल हो गया है। उन्हें एयरलिफ्ट कर रांची लाया गया, जहां उनका इलाज राज अस्पताल में चल रहा है। मामला छोटा नागरा थाना क्षेत्र के बाबू डेरा की है। पश्चिमी सिंहभूम के एसपी आशुतोष शेखर ने घटना की पुष्टि की है। नक्सलियों के खिलाफ चलाए जा रहे अभियान के दौरान एक घटना हुई है। दरअसल पुलिस को यह सूचना मिली थी कि प्रतिबंधित संगठन भाकपा माओवादी के शीर्ष नेता मिसिर बेसरा अपने दस्ते के सदस्यों के साथ कोल्हान के सरंडा जंगल के क्षेत्र में भ्रमणशील है। इसके बाद सुरक्षा बल के जवानों ने छोटा नागरा और जराई केला के सीमावर्ती वाले जंगल में संयुक्त अभियान चलाया। जंगल में माओवादियों ने नक्सलियों को नुकसान पहुंचाने के उद्देश्य से पहले ही आईईडी लगा रखा था, जिसकी चपेट में आने से जवान घायल हो गया। अढ़ैया मेला शुरू, तीस हजार श्रद्धालुओं ने चढ़ाया जल। देवघर में बाबा नगरी के प्राचीन अढ़ैया मेला की शुरुआत हो चुकी है। पहले दिन कंवरियों की संख्या अपेक्षाकृत कम रही, लेकिन शुक्रवार से भीड़ में तेजी आने की उम्मीद है। स्थानीय लोगों के अनुसार इस मेले का प्रभाव सोमवार तक बना रहेगा। बिहार के भागलपुर, कटिहार, मुंगेर, जमुई, पटना, गया सहित अन्य जिलों से बड़ी संख्या में कंवरियों के पहुंचने की संभावना है। बता दें, पहले दिन केवल तीन सौ पचहत्तर कंवरियों ने कूपन लेकर बाबा बैद्यनाथ का जलार्पण किया, जबकि लगभग तीस हजार कंवरियों ने स्पर्श पूजा का लाभ उठाया है। दिन भर कंवरियों को मानसरोवर ओवरब्रिज से मंदिर के गर्भगृह तक भेजने की व्यवस्था सुचारू रूप से चलती रही। Jharkhand आंदोलनकारी मोर्चा 30 को मुख्यमंत्री आवास पर धरना देगा। Jharkhand आंदोलनकारी संघर्ष मोर्चा रांची जिला की बैठक चान्हो के चामा मोड़ में आबिद अंसारी की अध्यक्षता में हुई। बैठक में 30 सितंबर 2024 को Jharkhand आंदोलनकारी के जेल जाने के बाध्यता समाप्त करने, राजकीय मान सम्मान, अलग झारखंडी पहचान, बेटा बेटियों को रोजी रोजगार एवं नियोजन के 100% अधिकार की गारंटी करने एवं समान पेंशन राशि पचास पचास हजार रुपये देने की मांग को लेकर मुख्यमंत्री आवास के समक्ष धरना प्रदर्शन एवं घेराव करने के कार्यक्रम को सफल बनाने का निर्णय लिया गया। इस मौके पर मुख्य अतिथि Jharkhand आंदोलनकारी संघर्ष मोर्चा के संस्थापक व प्रधान सचिव पुष्कर महतो ने कहा है कि Jharkhand आंदोलनकारी अपने अस्तित्व को मिटाने न दे, अपने अधिकारों की रक्षा के लिए एक संघर्ष और शहादत को तैयार रहे।
धनबाद में सीआर के हमले से नौ लोग घायल। धनबाद के बरवा अड्डा थाना क्षेत्र अंतर्गत कुर्मीडीह में सीआर ने अचानक लोगों पर हमला कर दिया है। सीआर के हमले से आधा दर्जन से अधिक लोग घायल हो गए हैं। घटना के बाद गांव में अफरा तफरी का माहौल हो गया है, जिसके बाद परिजनों ने सभी घायलों को S N M M C H अस्पताल लाया, जहां सभी का इलाज जारी है। बताया जा रहा है कि बरवा अड्डा थाना क्षेत्र के कुर्मीडीह में एक व्यक्ति तालाब की ओर शौच के लिए निकले। शौच के बाद वहां से लौटने के दौरान सियार ने अचानक उन पर हमला किया। शोर मचाने के बाद लोग जुटे, जिसे देखकर सियार वहां से भाग गया। सियार के हमले में घायल हुए व्यक्ति को अस्पताल भेजा गया। वहीं घटना के बारे में एक ग्रामीण ने बताया है कि शाम पाँच बजे से लगातार सियार लोगों को शिकार बना रहा है। शाम पाँच बजे से लेकर रात दस बजे तक सियार कुल नौ लोगों के ऊपर हमला कर चुका है। सरकारी स्कूलों में तैयार होगा लेसन प्लान। राज्य के सरकारी स्कूलों में शिक्षक लेसन प्लान तैयार करेंगे। छठी से बारहवीं तक के लिए यह प्लान होगा। इसी के आधार पर पठन पाठन होगा। शिक्षक घंटी आधारित प्लान तैयार करेंगे ताकि छात्र छात्राओं को सहूलियत हो। इसके लिए Jharkhand शैक्षणिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद ने एसओपी जारी किया है। जेसीईआरटी के निदेशक आदित्य रंजन ने सभी जिलों को निर्देश भी दे दिए हैं। हर विषय का साप्ताहिक प्लान तैयार करेंगे। निर्देश के अनुसार छात्र छात्राओं के गुणवत्तापूर्ण शिक्षा के लिए स्कूलों में साप्ताहिक पाठ्यक्रम के अनुसार रेल परीक्षा का भी आयोजन किया जा रहा है। इसके लिए आवश्यक है कि छात्र छात्राओं का अध्यापन शिक्षकों की ओर से किया जाए। चंपाई सोरेन के बाद अब हेमंत की बारी, बदल रही सियासी पिक्चर। भाजपा में शामिल हुए राज्य के पूर्व सीएम चंपाई सोरेन के असर को कम करने के लिए सत्तारूढ़ Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने उपाय तेज कर दिए हैं। सधी रणनीति के तहत झामुमो के रणनीतिकार इसे अंजाम दे रहे हैं। किसी भी स्तर से चंपाई सोरेन का नाम लेकर आक्रमण करने से जहां बचा जा रहा है, वहीं यह भी प्रयास हो रहा है कि संगठन की मजबूती बरकरार रहे। झामुमो को इसमें सफलता भी मिली है। चंपाई सोरेन के भाजपाई होने के बावजूद दल का कोई बड़ा चेहरा उनके साथ नहीं गया। आरंभ में इसके कयास लगाए जा रहे थे, लेकिन सफलता हाथ नहीं लगी है। फरार और इनामी उग्रवादियों के खिलाफ पुलिस का पोस्टर वार। राज्य में उग्रवादियों के विरुद्ध अभियान चला रही Jharkhand पुलिस अब जंगल क्षेत्रों में पोस्टर वार चलाएगी। पुलिस ऐसे उग्रवादियों के विरुद्ध उनके गांव घरों सहित जंगल क्षेत्रों में उनसे संबंधित पोस्टर लगाकर आम लोगों से सहयोग मांगेगी। अपील करेगी कि ऐसे तत्वों को वे सहयोग नहीं करें और उनके बारे में प्रशासन को सुराग दे। अभी राज्य में फरार व वांटेड उग्रवादियों की संख्या उनहत्तर है। इन पर सरकार ने इनाम भी रखा है। इनमें एक एक करोड़ रुपए के चार इनामी और पच्चीस पच्चीस लाख रुपए के इनामी छह उग्रवादी शामिल हैं।
आंगनवाड़ी केंद्रों को हेमंत सरकार जारी करेगी पाँच करोड़। राज्य सरकार आंगनवाड़ी केंद्रों में पेयजल आपूर्ति की व्यवस्था सुनिश्चित करने के लिए अतिरिक्त राशि वहन करेगी। इसके लिए राज्यांश के अलावा पाँच करोड़ रुपए टॉपअप के रूप में प्रदान करेगी। इसी के साथ राज्य सरकार ने राज्य के चौदह हजार एक सौ उनतीस आंगनवाड़ी केंद्रों में पेयजल आपूर्ति एवं उनहत्तर सौ इक्यावन में शौचालय के निर्माण के लिए संशोधित दर की स्वीकृति प्रदान कर दी है। पेयजल एवं स्वच्छता विभाग ने नए प्राकलन में यह संशोधित दर निर्धारित की थी। भारत सरकार ने प्रत्येक आंगनबाड़ी केंद्रों में पेयजल आपूर्ति के लिए सत्रह हजार रुपये राशि निर्धारित की है। इसी तरह शौचालय निर्माण के लिए भी प्रति केंद्र छत्तीस हजार रुपये तय की है। इसमें साठ प्रतिशत राशि केंद्र सरकार देती है, जबकि राज्य अंश के रूप में चालीस प्रतिशत राज्य सरकार को वहन करना पड़ता है। भाजपा की सरकार बनी तो संताल में लागू होगा एनआरसी। Jharkhand भाजपा के चुनाव सह प्रभारी व असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा शर्मा ने कहा है कि विधानसभा चुनाव के बाद अगर राज्य में भाजपा की सरकार बनी तो संताल परगना में एनआरसी लागू किया जाएगा। उन्होंने कहा है कि बांग्लादेशी घुसपैठियों के कारण संताल की डेमोग्राफी बदल रही है। एक समुदाय विशेष की आबादी बढ़ रही है और आदिवासियों की संख्या घट रही है। संताल परगना में एनआरसी लागू करना और बांग्लादेशी घुसपैठियों की पहचान करना समय की जरूरत है। भाजपा की परिवर्तन यात्रा का शुभारंभ करने के लिए केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह शुक्रवार को साहेबगंज आ रहे हैं। गृह मंत्री के कार्यक्रम की तैयारियों का जायजा लेने के लिए हिमंत बिस्वा शर्मा गुरुवार को साहेबगंज पहुंचे थे। बिजली कटौती के खिलाफ गोलबंद हुए चीरा चास के लोग। बोकारो के चास नगर निगम के चीरा चास क्षेत्र में लोग बिजली कटौती से परेशान होकर गोलबंद हो रहे हैं। नियमित बिजली आपूर्ति के कारण लोगों का आक्रोश बिजली विभाग के प्रति बढ़ता ही जा रहा है। लोगों का कहना है कि हमने अपनी खून पसीना की कमाई से चीरा चास को बसाया और हम ही आ उपेक्षित हैं। लोगों ने कहा है कि शहरी क्षेत्र होने के बाद भी लोगों को नियमित बिजली नहीं मिल रही है। पिछले कुछ दिनों से बिजली व्यवस्था पूरी तरह से चरमरा गई है। घंटों बिजली गुल रहती है। बिजली आपूर्ति नहीं होने से लोगों की दिनचर्या बिगड़ रही है। सबसे ज़्यादा पानी की समस्या हो रही है। बच्चे, बूढ़े और मरीज का हाल बेहाल है। पूरे चीराचास क्षेत्र के लगभग बीस हजार से ज़्यादा आबादी प्रभावित हो रही है। कहा है कि फुदनी डी फीडर में सबसे कम बिजली आपूर्ति की जा रही है। यह समस्या पिछले दिनों में ज़्यादा बढ़ गई है। बन्ना गुप्ता ने दिल्ली में Jharkhand पवेलियन का उद्घाटन किया। Jharkhand के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने देश की राजधानी नई दिल्ली के प्रगति मैदान में Jharkhand पवेलियन का उद्घाटन किया है। इस पवेलियन में उपलब्ध झारखंडी व्यंजनों एवं उत्पादों ने लोगों को खूब लुभाया। वर्ल्ड फूड इंडिया 2024 के तृतीय संस्करण में Jharkhand पवेलियन में मशरूम के स्वादिष्ट व्यंजन, प्राकृतिक उत्पाद, मिलेट्स उपलब्ध हैं। बता दें, दिल्ली के प्रगति मैदान में 19 से 22 सितंबर तक mega food event world food India 2024 का आयोजन हो रहा है। प्रगति मैदान के हैंगर नंबर एक में Jharkhand पवेलियन का उद्घाटन करने के बाद स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा है कि इस मेगा फूड इवेंट के Jharkhand पवेलियन का मुख्य उद्देश्य दुनिया भर से आए लोगों एवं निवेशकों को हमारे राज्य में निवेश के लिए प्रोत्साहित करना है। उन्होंने कहा है कि हम चाहते हैं कि Jharkhand प्रदेश में जो फूड प्रोसेसिंग यूनिट लगे हैं उसके उत्पाद की ब्रांडिंग हो, विश्व के लोगों तक इसके उत्पाद पहुंचे। दुमका में दिन दहाड़े बीच बाजार से तीन लाख छीन कर फरार। दुमका के गांधी मैदान के पास से गुरुवार की दोपहर बाइक सवार उच्चक के दिन दहाड़े अधेड़ व्यक्ति के हाथ से तीन लाख रुपए से भरा बैग छीनकर फरार हो गए। स्थानीय लोगों ने इसकी सूचना नगर थाना को दी है। सूचना मिलते ही पुलिस अधीक्षक पीताम्बर सिंह खेरवार, सदर एसडीपीओ विजय कुमार महतो घटनास्थल पर पहुंचे और घटना विस्तृत जानकारी ली है। रसिकपुर गवाला पाड़ा निवासी तपेश शर्मा ने बताया है कि वह अपने दो रिश्तेदारों के साथ ऑटो रिक्शा पर सवार होकर मारवाड़ी चौक के पास एसबीआई बाजार ब्रांच से तीन लाख रुपए निकासी करने गए थे। उसी समय बाइक सवार दोनों युवक भी बैंक में मौजूद थे। Jharkhand में कमजोर पड़ा मानसून। Jharkhand में पिछले 24 घंटे में मानसून की गतिविधि कमजोर रही है। कहीं कहीं हल्के से मध्य दर्जे की वर्षा हुई है। सबसे अधिक वर्षा पूर्वी सिंहभूम जिले के बहरागोड़ा में हुई। वहीं सबसे अधिक उच्चतम तापमान गोड्डा जिले में और सबसे कम न्यूनतम तापमान रांची में रिकॉर्ड किया गया। भारत मौसम विज्ञान विभाग के रांची स्थित मौसम केंद्र ने यह जानकारी दी है। बता दें, रांची के मौसम केंद्र के प्रमुख अभिषेक आनंद ने बताया है कि पिछले 24 घंटे के दौरान बहरागोड़ा में 16.8 मिलीमीटर, वहीं बानो में 7.5 मिलीमीटर और बोकारो में 5.5 मिलीमीटर, लोहरदगा में 1.5 मिलीमीटर और हजारीबाग में 0.5 मिलीमीटर वर्षा हुई है। Jharkhand के किसी भी जिले में भारी या बहुत भारी वर्षा नहीं हुई है। पश्चिमी सिंहभूम में नक्सलियों ने की पोस्टरबाजी। नक्सली संगठनों ने पश्चिमी सिंहभूम के किरीबुरू में पोस्टरबाजी की है। घटना की सूचना मिलते ही गुरुवार सुबह पुलिस ने पोस्टर को जब्त कर लिया है। उस पोस्टर में 21 सितंबर से 20 अक्टूबर 2024 तक पार्टी की दो दशकीय बीसवीं वर्षगांठ पूरे क्रांतिकारी जोश व हर्षोल्लास के साथ मनाने और सफल करने की बात लिखी गई है। साथ ही वर्ग संघर्ष एवं छापामार युद्ध को तेज व व्यापक करने को कहा गया है। निवेदक में पूर्वी रीजन ब्यूरो लिखा गया है। जानकारी के अनुसार पश्चिमी सिंहभूम जिले के किरीबुरू थाना क्षेत्र अंतर्गत माइंस के शटल गेट आदि जगहों पर नक्सलियों ने पोस्टर छोड़ दिया था। इसकी पुष्टि किरीबुरू डीएसपी अजय केरकेट्टा ने भी की है। फिलहाल पुलिस मामले की जांच में जुट गई है। नदी का जलस्तर बढ़ने पर स्कूल नहीं जाते लोहरा गांव के बच्चे। राज्य सरकार विकास के लाख वादे करले पर जमीन पर सारे वादे खोखले साबित हो रहे हैं। बता दें, बड़का गांव विधानसभा क्षेत्र अंतर्गत केरेडारी प्रखंड के लोहरा गांव के बच्चे जान जोखिम में डालकर नदी पार कर विद्यालय जाते हैं। आज़ादी के अठहत्तर वर्ष बीत जाने के बाद भी लोहरा गांव के लोगों को पुल नसीब नहीं हो रहा।
लोहरा गांव के बच्चे टंडवा प्रखंड के हेसातु उच्च विद्यालय में शिक्षा ग्रहण करने आते हैं। रास्ते में एक नदी है जिसका आज तक पुल नहीं बना, जबकि गांव में आदिवासी समुदाय की बहुलता है। राज्य सरकार द्वारा इस ओर कोई ठोस कदम नहीं उठाया जा रहा। बताया गया है कि लोहरा गांव के केरेडारी प्रखंड मुख्यालय की दूरी 20 किलोमीटर है, जिस वजह से नदी पार कर बच्चे टंडवा प्रखंड के हेसातु विद्यालय में पढ़ने जाते हैं। रेलकर्मी की मौत पर पदाधिकारियों पर उठाए सवाल। जसीडीह स्टेशन परिसर में गुरुवार को रेल कर्मियों ने ट्रैकमैन सुनील कुमार राम की मौत पर शोक सभा का आयोजन किया। शोक सभा में पीडब्ल्यूआई सहित अन्य रेल कर्मी मौजूद रहे, जिन्होंने दिवंगत आत्मा की शांति के लिए एक मिनट का मौन रखा और भगवान से प्रार्थना की। कैंडल मार्च निकालकर शोक प्रकट किया गया और इस कठिन समय में उनके परिवार को साहस प्रदान करने की कामना की गई। कर्मियों ने बताया कि सुनील कुमार राम जसीडीह स्टेशन के पीडब्ल्यूआई कार्यालय में तैनात थे और बुधवार को ड्यूटी के दौरान ट्रेन की चपेट में आकर उनकी मृत्यु हो गई। कर्मचारियों ने अपनी चिंता व्यक्त करते हुए कहा है कि कुछ पदाधिकारी जसीडीह में लंबे समय से तैनात हैं और नियमों के विपरीत काम करवाते हैं। जंगली हाथियों का झुंड बुढ़मू में जमाया डेरा। जंगली हाथियों का झुंड चान्हो थाना क्षेत्र के लुंडरी जलेश्वर धाम होते हुए बुढ़मू थाना क्षेत्र के कोठारी गांव पहुंची। कोठारी गांव के जंगल में 22 हाथियों ने डेरा जमाया है। हाथियों के झुंड में उसके छोटे छोटे बच्चे भी शामिल हैं। हाथियों के झुंड जिस ओर से गुजरती है उस ओर धान और सब्जी की फसलों को चट कर एवं रौंद कर बर्बाद कर दे रही है। बता दें, जंगली हाथियों के गांव पहुंचने के बाद लोगों ने बताया है कि धान के खेत के पास तीन दिन से डेरा जमाए हाथियों ने किसानों के धान की फसल को खाने के साथ रौंद कर बर्बाद कर दिया। वहीं बताया जा रहा है कि हाथियों को देखने के लिए दिन भर बड़ी संख्या में लोग पहुंच रहे हैं। कई बार हाथी हिंसक होकर लोगों को दौड़ा भी रही है। रांची में तालाब में डूबने से बच्चे की मौत। राजधानी रांची के अरगोड़ा थाना क्षेत्र के कड़रू स्थित तालाब में स्नान करने के दौरान डूबने से एक बच्चे की मौत हो गई। घटना के बाद स्थानीय लोगों ने सड़क जाम कर दिया है। सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंचकर लोगों को समझाने में जुटी है। बताया जा रहा है कि अरगोड़ा थाना क्षेत्र के कड़रू स्थित तालाब में बच्चा नहा रहा था। उसी दौरान बच्चे तालाब में डूब गया। इसके बाद स्थानीय लोगों ने अपने स्तर पर बच्चे की तालाब में तलाश करने लगे। हालांकि करीब डेढ़ घंटे तक बच्चा तालाब से बरामद नहीं हुआ। तब उसके बाद स्थानीय लोगों ने सड़क जाम कर एनडीआरएफ को बुलाने को लेकर सड़क पर बैठ गए और सड़क जाम कर दिया है। ओबीसी एकता मंच ने की राज्यपाल से मुलाकात। राज्य में जातीय जनगणना सहित ग्यारह सूत्री मांगों को लेकर केंद्रीय सचिव ओबीसी एकता मंच ने Jharkhand प्रदेश के केंद्रीय अध्यक्ष ब्रह्मदेव प्रसाद के निर्देशानुसार केंद्रीय सचिव गोरखनाथ चौधरी के नेतृत्व में राजभवन रांची में महामहिम राज्यपाल संतोष कुमार गंगवार से मिलकर एक मांग पत्र सौंपा है। इसमें राज्य में जातीय जनगणना यथाशीघ्र कराने तथा Jharkhand प्रदेश के बेरोजगार युवा एवं युवतियों को रोजगार दिलाने सहित प्रदेश भर में सभी विभागों में रिक्त पड़े पदों पर यथाशीघ्र बहाली कराने सहित अन्य मांगे शामिल हैं।
प्रारंभिक स्कूल के शिक्षकों की प्रोन्नति का रास्ता साफ। Jharkhand के राजकीयकृत प्रारंभिक विद्यालयों के शिक्षकों को विभिन्न ग्रेडों में प्रोन्नति का रास्ता साफ हो गया है। हर साल 31 दिसंबर की स्थिति के अनुसार आगामी वर्ष के जनवरी के अंत तक वरीयता सूची का प्रारूप जिला शिक्षा अधीक्षक तैयार करेंगे। इसके लिए प्राथमिक शिक्षा निदेशक शशि प्रकाश सिंह ने सभी क्षेत्रीय शिक्षा संयुक्त निदेशक को निर्देश दे दिया है। उन्होंने स्पष्ट किया है कि वरीयता सूची का प्रारूप प्रकाशित किया जाएगा और उसकी प्रति उपायुक्त, जिला शिक्षा अधीक्षक एवं प्रखंड विकास पदाधिकारी के कार्यालय में शिक्षकों के देखने के लिए उपलब्ध रहेगा। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.